हलो गाइज, वेलकम तो कर्यार मीडिया वंस अगीन, माइनेम इस गुल्शन जा, फ्रेंट्स आज हम बात करने वाले हैं, MDS में स्टुडेंट्स को गव्मेंट कॉलेजेज में एडमिशन लेने से कितनी स्टैपेंड मिलती है, तो सबसे जरूरी बात हो जाती है कि किस स्टैपेंड देती है, वही सबसे कम स्टैपेंड देने वाली कॉलेज कौन सी है, जब हम स्टेट की बात करेंगे तो साथ में यह भी देखेंगे कि कौन-कौन से स्टेट में कितने कितने गव्मेंट कॉलेजेज है, सबसे जाधा जो कॉलेज स्टैपेंड देती है, उस कॉ क्या जाती है branch wise और जो सबसे कम देती है उस college की cut off क्या जाती है branch wise यह भी इन सभी बातों पर आज हम discussion करेंगे इस वीडियो में तो चलिए start करते हैं वीडियो को सबसे पहले बात कर लेते हैं कि state wise कितनी कितनी stipend दी जाती है आगे बढ़ने से पहले एक सिंपल सा सजेशन, नौटिफिकेशन, इंस्ट्रक्शन आप सभी लोगों को ये बात मालूम होगी और अगर नहीं मालूम है तो आज मालूम पढ़ जाएगी कि गर्ब्मेंट कॉलेजेज में अड्मिशन लेने के सिर्फ दो ही तरीके हैं या तो आप आप अप ऐनिया कोटा से ले सकते हो इस अपने स्टेट का मतलब है कि जिस अपका डॉमिसाइल है उसी स्टेट की स्टेट कोठा के तुरौ आप अपको अपने स्टेट में government college में admission ले सकते हो इन दोनों ही तरीके से किसी भी तरीके से यदि आपको government college मिलती है तो आपको कितनी stipend मिलेगी यह आपको आज की इस वीडियो में पता लग जाएगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को सबसे पहले बात करेंगे 36 गड़ में MDS की government college सिर्फ एक government college है जिसमें first year में 53,550 rupees stipend दी जाती है second year में 56,700 और third year में 59,220 गुजरात में दो MDS के government colleges हैं first year में stipend मिलती है 47,000 second year में stipend दी जाती है 48,500 और third year में stipend दी जाती है 49,700 Tamil Nadu में 2 MDS te government colleges है 1st year में stipend दी जाती है 37,000 2nd year में stipend दी जाती है 39,200 और 3rd year में stipend दी जाती है 42,400 Delhi में total 3 government colleges है MDS की जिस में 1st year में दी जाती है 79,144 2nd year में दी जाती है 81,287 और थर्ड यर में दी जाती है तो 83,496 रुपीज स्टाइपेंड दी जाती है जब हम टॉप के स्टेट्स की बात करते हैं जिसमें सबसे ज़्यादा स्टाइपेंड दी जाती है तो वैसे तीन स्टेट्स हैं जिसमें सबसे ज़्यादा स्टाइपेंड दी जाती है उसमें एक डेली है आगे और कौन-कौन से दो स्टेट है उन दोनों स्टेट के बारे में भी बताऊंगा और कौन से कॉलेज में सबसे ज़्यादा स्टाइपेंड दी जाती है उसके बारे में भी बताऊंगा आगे बढ़ते हैं तिलंगाना में सिर्फ एक M.D.S.T. गॉब्म M.D.S. के कॉलेजिज़ हैं जहां सबसे ज़्यादा स्टाइपेंड दी जाती है फर्स्ट यर में 96,164 रूपीज सेकंड यर में 97,599 रूपीज और थर्ड यर में 1,258 रूपीज तो यूपी वो स्टेट है जिसे स्टेट में सबसे ज़्यादा M.D.S. में स्टाइपेंड जाती है approximately one lakh per annum. UP के बाद बढ़ते हैं आंदर प्रदेश, आंदर प्रदेश में दो MDS के government colleges हैं, जिसमें first year में stipend दी जाती है 44,075 rupees, second year में दी जाती है 46,524 rupees and third year में दी जाती है 48,973 rupees. आंदरा और तिलंगाना की जो stipend का structure है, वो बिल्कुल same है, जितनी आंदरा में दी जाती है, उतनी ही same तिलंगाना में भी दी जाती है. West Bengal में total एक MDS की government college है, जिसमें first year में दी जाती है 34,125 rupees, second year में stipend दी जाती है 36,750 rupees, third year में दी जाती है 39,375 rupees. राजिस्थान में सिर्फ एक ही MDS की government college है, जहां पर first year में stipend दी जाती है 48,000 rupees, second year में दी जाती है 51,000 rupees, और third year में दी जाती है 53,000 rupees. पंजाब में दो MDS की government colleges हैं, जिसमें first year में दी जाती है 50,820 rupees, second year में stipend दी जाती है 50,820 rupees, और third year में दी जाती है 50,820 rupees, तो पंजाब में जो structure है, stipend का structure है, जो first year, second year और third year बिल्कुल सेम रहता है, उसमें कोई increment नहीं है. पंजाब में एक MDS की government college है, जिसमें first year में दी जाती है 27,000 rupees stipend, second year में stipend दी जाती है 30,000 rupees, और third year में दी जाती 33,000 rupees. उडिशा में सिर्फ एक MDS की government college है, जिसमें first year की stipend है 51,522 rupees, second year की stipend है 54,036 rupees, और third year की stipend है 56,549 rupees. महारास्टरा की बात करें, तो महारास्टरा वो state है जहाँ पर सबसे ज़्यादा MDS के government colleges है, खेर महारास्टरा एक ऐसी state है जहाँ पर सबसे ज़्यादा medical के भी colleges है, PG भी अगर आप देखेंगे, PG या MBBS भी आप देखेंगे तो सबसे ज़्यादा colleges महारास्टरा में ही है, महारास्टरा उता मिलाडू में है, मगर MDS की जब हम बात करते हैं, तो MDS के लिए भी सबसे ज़्यादा government college महारास्टरा में ही है, जहाँ पर first year की stipend है 39,648 रुपीज, second year की stipend है 41,892 रुपीज, third year की stipend है 45,258 रुपीज, अगली स्टेट है MP, MP में सिफ एक MDS की government college है, जिसके stipend है 55,000 रुपीज फिर्स्ट रुपीज, second year में 57,000 रुपीज, और third year में 59,000 रुपीज, कैरला, कैरला में सिफ दो MDS के government colleges है, जहाँ पर first year में stipend दी जाती है 53,000 रुपीज, second year में दी जाती है 54,000 रुपीज, में 55,000 रुपीज, करनाटका में एक MDS की government college है, जहाँ पर first year में stipend दी जाती है 40,000 रुपीज, second year में दी जाती है 45,000 रुपीज, और थर्ड यर में दी जाती है 50,000 रुपीज हिमाचल प्रदेश में एक government college है MDS की जिसमें first year में दी जाती है 35,000 रुपीज second year में दी जाती है 40,000 रुपीज और third year में दी जाती है 45,000 रुपीज हर्याना एक और state जिसकी stipend जादा है हलाकि हर्याना में भी सिर्फ एक ही MDS की government college है और वहां की stipend first year में दी जाती है 78,000 रुपीज second year में दी जाती है 81,151 रुपीज और third year में दी जाती है 83,538 रुपीज बिहार में total एक MDS की government college है जिसमें first year में stipend दी जाती है 43,800 रुपीज second year में दी जाती है 48,180 रुपीज और third year में दी जाती है 52,998 रुपीज गोवा में सिर्फ एक government medical college है जहां की stipend है first year की 50,000 रुपीज second year में 52,000 रुपीज और third year में 55,000 रुपीज और आसाम में भी सिर्फ एक MDS की government college है जहां पे stipend दी जाती है 27,000 रुपीज first year में 28,000 रुपीज second year में और third year में 29,000 रुपीज तो तीन वो state जिसमें आपको सबसे जादा MDS में stipend दी जाती है वो है सबसे पहले उत्तरपरदेश उसके बाद Delhi और तीसरी state है हर्याना तो कहने का मतलब है यह जो चीजे बताई जा रही है यह बताने का मतलब यह है कि जब भी आप All India Quota के लिए counseling को attend करो तो आपको इन चीजों को अपनी choice filling में जगा देनी ज़रूरी है जब आप choice filling अपनी ready करते हो तो choice filling ready करने के time में stipend कितनी है, chairs कितनी है, क्या patient flow है, किस तरीके से infrastructure है वो सारी चीजों को ध्यान में रखना ज़रूरी है उस according ही आप अपनी choice filling ready करो और इस पर आपको अभी से काम करना start कर देना चाहिए क्योंकि exam के बाद result आने के बाद counseling से पहले जो यह समय दिया गया है, वो सिर्फ इसले दिया गया है ताकि आप अच्छे से research कर सको, अच्छे से आप अपनी choice filling ready कर सको, सभी colleges के बादे में अच्छे तरीके से जान सको कि वहाँ की infrastructure कैसी है, पढ़ाई कैसी है, each and everything stipend किसमें क्या दी जाती है, कितनी हद तक दी जाती है, कौन-कौन से branch, कौन-कौन से colleges के अच्छे हैं, कौन-कौन से colleges का नाम बहुत अच्छा है, मगर branch उस college में top के branch अलग है और कुछ-कुछ branches ऐसे भी हैं, जो वहाँ के top के नहीं है, तो इन चीजों पर आपको अपना काम करना बाकी है, यह तो हमने state-wise बात की, अब बात करेंगे college, कौन-सी college है, जो सबसे ज़्यादा stipend देती है, और कौन-सी college है, जो सबसे कम stipend देती है, और जो stipend देती है, उसक और जो जिस college में सबसे कम stipend देती है, वो है regional dental college, गोहाटी, जब हम इन colleges की बात कर रहें, तो इन colleges की cut-off भी जाननी ज़रूरी है, कि आखिर KGMU में, यदि हमें admission लेना है MDS में, तो हमें कितनी ranking लानी होगी, और वो भी किसी एक particular branch के लिए, तो क्यों ना, इस बात को भी जा जाती है, regional dental college, गोहाटी की बात करें, तो प्रोस्थो की कोई seat नहीं है उस college में, periodontia की एक seat है, जिसकी cut-off जाती है 354, ये all India quota के through जाने वाले cut-off के बारे में मैं बता रहा हूं, state की cut-off अलग जाती है, जो मैं अगले वीडियो में, या किसी और वीडियो में मैं आपको बत जाती है, जिसकी cut-off जा सकती है 200, 201, 202 तर, ऑपरेटिव कंजरवेटिव की एक seat है, जिसकी cut-off जा सकती है 203 से 205 तर, वहीं अगर सबसे जादा stipend देने वाले college की बात करें, faculty of dental science, KGMU लगनाओ, तो प्रोस्थो की 3 seat है KGMU में, जिसकी cut-off बहुत हाई जाती है, 50-51, तक मे एक seat है, जिसकी cut-off 213 तक जाती है, पैडो एड़ प्रिवेंटिव में, एक seat है, जिसकी cut-off 111 तक जाती है, और तो टॉंटिया में, दो seat है, जिसकी cut-off 25-30 तक में खतम हो जाती है, और अप जब counseling को, अब जब counseling को, आपकी कुछी दिनों में start होने वाली है, तो आपको किस तरीके से अपना homework करना है, किस तरीके से stipend जो चीज है, इसे भी अपनी choice filling के लिए, आपको choice filling में जगा देनी है, कोई भी doubt हो, query हो, तो दिये के number पे call करें, और यदि आप career media से paid services भी लेना चाहते हैं, तो उसके लिए आप दिये के number पे call करके, हमसे हमारी paid services ले सकते हैं, जिसमें हम आपको MDS के regarding, throughout the counselling complete guidance प्रोवाइड करेंगे, उसमें आपको सारी चीजे हमारी तरफ से बताई जाएंगी, पूरे counselling में आपको face to face help दी जाएगी, इस वीडियो में फिलाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स वीडियो में कुछ और updates के साथ, states की cutoff अभी पानी बाकी है, अगर आप All India Quotak में branch wise cutoff कितनी जाती है, वो जानना चाहते हो, तो आप description box में जाकर के link, description box में मैं link डाल दूँगा, उस link को क्लिक करके आप जान सकते हो, साथ में deemed के भी cutoff डाल दी जाएगी, आप उसे check कर सकते हो, या फिर आपको ये cutoffs, अगर career media के website पे जाकर क्या आप देख सकते हो, आपको वहाँ पे भी cutoff मिल जाएगी, इस वीडियो में फिलाल इतना ही channel को share, subscribe और like ज़रूर करें, जिससे की बाकी सारी updates आपको time to time मिल सके, इसके लिए आप notification bell भी ज़रूर प्रस कर लें, thank you so much